Hey friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे, अपने घर में सेफ होंगे और सुरक्षित होंगे। दोस्तों, हम सभी चाहते हैं कि जो हमारे बाल हैं वो घने होने चाहिए, बाल लंबे होने चाहिए और मुलायम होने चाहिए। और इस मोटी चोटी को पाने के लिए हम भरसक प्रयास करते हैं, हम बहुत सारी कोशिशें करते हैं, लेकिन बहुत कुछ करने के बावजूद भी हमारे जो बाल हैं वो मोटे नहीं होते और दिन ब दिन कम होते जाते हैं। और ये कम होते हुए बाल हमारी चोटी की जो मोटाई है उसको कम करते जाते हैं, जिसकी वजह से कुछ सालों पहले जो चोटी बहुत मोटी हुआ करती थी, आज वही चोटी बहुत ज्यादा पतली हो गई है और एकदम पूंछ जैसी दिखाई देती है। आज के इस वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूं एक ऐसे हेयर ऑयल के बारे में जिसे आप अपने घर में बहुत आसानी से बना पाओगे, अपने ही घर में अवेलेबल होने वाले कुछ इंग्रेडिएंट्स के साथ में। एंड मैं उम्मीद करता हूं कि अगर आप इसे बनाएंगे और आप इसे लगाएंगे तो 15 ही दिनों में आप देखेंगे कि आपके बाल जो हैं वो बहुत तेजी से ग्रो हो रहे हैं। और ये मैं आपको इसलिए कॉन्फिडेंस के साथ कह पा रहा हूं क्योंकि मैंने अपने कुछ पेशेंट्स पे इसे ट्राई किया और मैंने देखा कि इसके बेहतरीन रिजल्ट्स मिल रहे हैं। सो मेक श्योर कि अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्ट रखते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक का बटन दबा करके मोटिवेशन जरूर दें। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन हिट करके बेल के बटन को भी हिट कर लें। और अगर आप हमें देख रहे हैं फेसबुक या इंस्टाग्राम पर तो हमें फॉलो जरूर करें। हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? मैं हूं डॉक्टर मनोज, एक अरोमा थेरेपिस्ट, एक नेचुरोथेरेपिस्ट। दोस्तों, इस चैनल पर हम लोग बात करते हैं skin care, hair care, health care, personality development और हीलिंग से जुड़े टॉपिक्स के बारे में। इस चैनल पर अपलोड होने वाले हर एक वीडियो को आपका बहुत सारा प्यार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, हम सभी चाहते हैं हमारे बाल जो हैं वो घने होने चाहिए, हमारे जो बाल हैं वो लंबे होने चाहिए। और लंबाई में अगर विशेष महिलाओं की अगर बात करें तो उनके लिए कितने भी लंबे बाल हों हमेशा उन्हें छोटे ही लगते हैं। तो ये एक DIY hair oil आपके बालों की लंबाई को बढ़ाने में आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला है। अब देखते हैं इसे बनाना कैसे है। तो इसे बनाने के लिए हमें यहाँ पे मेजरली 5 इंग्रेडिएंट्स की जरूरत होगी और ये पांचों इंग्रेडिएंट्स जनरली हमारे घर में ही अवेलेबल होते हैं। पहला जो इंग्रेडिएंट है वो है दोस्तों इस तेल का बेस, मतलब कि इस तेल को बनाने के लिए जो मेन इंग्रेडिएंट चाहिए वो है सरसों का तेल। मैं हमेशा आपको कहता हूं कि आप अपनी जड़ों से जितना ज्यादा जुड़ करके रहेंगे उतना ज्यादा बेहतरीन अपने स्वास्थ्य को, अपनी खूबसूरती को बरकरार रख पाएंगे। सरसों का तेल एक ऐसी चीज है जो कि हमारे पूर्वजों ने हमें कई बार बताया है कि ये आपके लिए बेहतरीन है। और आज के समय पर हम जो बहुत सारे हेयर ऑयल्स की अंधाधुंध भीड़ में दौड़ पड़े हैं, तब से ही हमारे बाल ज्यादा खराब होने लगे। अगर आप अपनी दादी माँ के बाल देखो, अपनी नानी माँ के बाल देखो, अपनी माँ के बाल देखो, तो वो सब आपको बहुत हेल्दी दिखते हैं। उसका कारण है क्योंकि उन्होंने कभी भी बाजार में अवेलेबल मिलावटी चीजों की अंधाधुंध दौड़ में नहीं गए, वो हमेशा अपनी जड़ों से चिपके रहे। उन्होंने हमेशा सरसों के तेल को अपने बालों में लगाया। स्मेल होती है, लेकिन ये स्मेल ऐसी नहीं होती कि आप इसके साथ रह नहीं सकोगे। सरसों का तेल इतना भी बदबूदार नहीं होता कि आप उसके साथ जी ना सको। सो एक दिन रात को लगाना है, सुबह शैम्पू करना है, तो आप सोचिए 12-13 घंटे का मामला है, जिसके लिए तो हम इजीली उस स्मेल को ले ही सकते हैं। सो हमें यहाँ पर लेना है सरसों का तेल। सरसों का तेल इसके साथ साथ जो मैंने गुण बताए उनके साथ साथ ओमेगा 3 ओमेगा 6 का बेहतरीन सोर्स है, जिसकी वजह से बालों की जो ग्रोथ होती है वो तेज होती है। बालों का जो असमय सफेद होने की जो प्रॉब्लम होती है वो भी छुटकारा मिलता है उससे हमें, और बालों की लंबाई भी हमें बहुत अच्छे से मिलती है। सो लगभग हमें यहाँ पे 100 ml हमें यहाँ पे सरसों का तेल लेना है। दूसरी जो चीज चाहिए दोस्तों वो चाहिए अदरक। अदरक के अंदर होता है बहुत ज्यादा मात्रा के अंदर फास्फोरस। फास्फोरस जो है ये बहुत ही इफेक्टिव है हमारे बालों की लंबाई को बढ़ाने के लिए। हमारे बालों को अगर हम ग्रोथ देना चाहते हैं, हमारे बाल जो झड़ने के बाद वापस से रीग्रो नहीं हो रहे हैं, उन्हें वापस से रीग्रो करने में भी हमें अदरक बहुत ज़्यादा मदद करती है। तो लगभग हमें 1 इंच के 2 टुकड़े, मतलब लगभग 2 इंच अदरक हमें टोटल चाहिए, और इस अदरक को हमें बहुत अच्छे से कूट लेना है और कूटने के बाद इस सरसों के तेल के अंदर डाल देना है। नंबर 3 जो इंग्रेडिएंट दोस्तों हमें चाहिए वो यहाँ पे होगा कलौंजी। कलौंजी जिसको कि प्याज के बीज भी कहा जाता है, काले रंग के बीज होते हैं जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, और इसे अचार बनाते समय हिंदुस्तानी परिवारों के अंदर इस्तेमाल किया जाता है। कलौंजी जो है वो लगभग हमें 10 ग्राम डालनी है। कलौंजी के अंदर जिंक बहुत होता है, मैग्नीशियम बहुत होता है और फास्फोरस बहुत होता है। ये तीनों चीजें जो है ये बालों को ग्रोथ देने के लिए बहुत जरूरी है। सो कलौंजी जैसी है वैसे के वैसे साबुत हमें यहाँ डाल देनी है, उसे कोई पीसना नहीं है, कोई आपको कूटना नहीं है। चौथी जो चीज दोस्तों हमें यहाँ पर मिलानी है वो है अजवाइन। अजवाइन जो है वो एक माइक्रो सर्कुलेटरी एनहांसर है। मतलब क्या है, माइक्रो सर्कुलेटरी एनहांसर का मतलब होता है कि हमारे बालों की जड़ों को न्यूट्रिशन देने के लिए जो तेल पोषक तत्व चाहिए वो पोषक तत्व खून के माध्यम से आता है। अब वो खून का सर्कुलेशन ही अगर हमारी स्कैल्प में कम हो जाए तो उसकी वजह से हमारी जो स्कैल्प है उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलता, उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा तो वो डेफिनेटली हमारे बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं। सो अजवाइन जो है वो एक बहुत अच्छा माइक्रो सर्कुलेटरी एंजाइम है जो बहुत ज्यादा हेल्प करता है ब्लड के सर्कुलेशन को बढ़ाने में, जिसकी वजह से हमारी स्किन के अंदर जितने भी टॉक्सिन्स जमा होते हैं वो निकलते हैं और साथ के साथ में न्यूट्रिशंस की सप्लाई प्रॉपर होती है। सो यहाँ पर हमें लगभग 10 से 15 ग्राम अजवाइन लेनी है, लेकिन इसको यहाँ पे कूट लेना है, तभी इसके अंदर जो होने वाले एंजाइम्स हैं वो पूरी तरह से हमारे तेल के अंदर मिलेंगे और जब वो मिलेंगे तभी हमें बेहतरीन रिजल्ट्स यहाँ पर दिखाई देंगे।
नंबर 5 और नंबर लास्ट जो चीज दोस्तों हमें यहाँ पर चाहिए वो है लहसुन। लहसुन मतलब गार्लिक जैसे हम इंग्लिश में कहते हैं, वो एक बहुत ही अच्छा एंटी माइक्रोबायल एजेंट है, एंटी जर्मिसाइड एजेंट है, एंटी फंगल है, एंटी बैक्टीरियल है। तो इन सब की वजह से क्या होगा, बहुत बार ऐसा होता है कि बालों में कोई इन्फेक्शन होता है, डैंड्रफ होता है, सेबोरिक डर्मेटाइटिस होता है, जिसकी वजह से जो बाल है वो झड़ना शुरू हो जाते हैं। तो लहसुन जब आप 5-6 कलियां लोगे, उन्हें अच्छे से कूट करके इस तेल में आप मिलाओगे तो आप देखोगे कि आपका जो ऑयल है वो एंटी बैक्टीरियल ऑयल भी बन करके तैयार हो गया। ये चारों चीजें, मतलब आपने 100 ml तेल लिया है, उसके बाद आपने इसके अंदर डाला था अदरक, फिर आपने डाला कलौंजी, फिर आपने डाला अजवाइन और लास्ट में जो चीज आपने डाली थी वो थी आपकी लहसुन। तो इन चारों चीजों को मिला करके इस तेल के साथ आपको गर्म करना है और गर्म कब तक करना है, जब तक कि तेल में से चट चट की आवाज आना बंद नहीं हो जाती। तेल में से चट चट की आवाज इसलिए आएगी क्योंकि इन सारी चीजों के अंदर वाटर कंटेंट होता है। तो जैसे ही वो वाटर कंटेंट खत्म हो जाएगा, आपका तेल जो है वो आवाज करना बंद कर देगा। अब ये तेल आपका तैयार है छान करके बॉटल में भर के रखने के लिए। आप चाहें तो इसे बिना छाने भी बॉटल में भर के रख सकते हैं और इसे आपको लगाना है हफ्ते में 2 बार बालों की जड़ों में। बालों की जो ग्रोथ होती है वो होती है बालों की जड़ों से, तो बालों की जड़ों में इस तेल को लगाना है, रात भर के लिए छोड़ देना है और सुबह माइल्ड शैम्पू से आपको वॉश कर लेना है। जब भी आप माइल्ड शैम्पू की बात करते हो, मैं आपको हमेशा कहता हूं कि आपको स्किन अफेयर्स का हेयर रिचुअल शैम्पू यूज करना चाहिए। ये एक ऐसा शैम्पू है जो किसी भी तरह के बालों को बहुत आराम से सूट करता है। आप बिना किसी परेशानी के, बिना किसी तकलीफ के इसको यूज कर सकते हैं और ये आपको बेहतरीन रिजल्ट्स देता है। सो मेक श्योर कि आप इसे अपने रूटीन का हिस्सा जरूर बनाएं। अगर आप इसे अपने रूटीन का हिस्सा बनाएंगे तो डेफिनेटली आप देखेंगे कि आपके बालों में हेयर फॉल भी रुक गया है, डैंड्रफ भी खत्म हो गया है और आपके बालों का टेक्सचर भी अच्छा होता जा रहा है। सो ये तो था दोस्तों आज का एक रूटीन जो कि मैंने आपको बताया आपके बालों की ग्रोथ से रिलेटेड, जिसे आप जरूर अपने रूटीन में शामिल करें और मेक श्योर कि अगर वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक का बटन दबा करके मोटिवेशन जरूर दें। दोस्तों एक और जानकारी आपको देना चाहता हूं कि 26 अप्रैल से लेकर के 30 अप्रैल तक हम लोगों ने एक जेल मेकिंग का ऑनलाइन एक वर्कशॉप प्लान किया है जो कि होगा जूम एप्लीकेशन के माध्यम से। इस ऑनलाइन वर्कशॉप में मैं पर्सनली आपको सिखाऊंगा कि किस तरह से लैबोरेटरीज के अंदर, फैक्ट्रीज के अंदर aloe vera gel, cucumber gel, strawberry gel, cleansing gel, massage gel, gold gel, silver gel बनता है और आप किस तरह से उसे अपने घर में बना सकते हैं। इसको क्लास को रजिस्टर करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिन कमेंट में दे दूंगा। इसे रजिस्टर करने के लिए फीस हमने बहुत नॉमिनल रखी है जो कि है केवल 2500 रुपए। तो आज ही अपना रजिस्ट्रेशन कर लें क्योंकि बहुत ज्यादा ना सीट्स बची हैं और ना ही बहुत ज्यादा दिन बचे हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपका प्यार जिस तरह से आप हमें देते आए हैं बिल्कुल वैसे ही देते रहेंगे। इसी आशा के साथ आपसे अलविदा लेता आपका knowledge friend doctor Manoj. Thank you so much, bye bye, love you all.